उदाहरण छः, सात हजार चार सौ इक्यासी में इकतीस का भाग देने पर हल के उत्तर की जाँच बीजांक से किया जाना है। यहाँ पर हम देखते हैं कि सात हजार चार सौ इक्यासी को इकतीस से भाग देने पर जो एक सामान्य प्रक्रिया है, उससे जब हम भाग देते हैं तो कुछ इस प्रकार की चीज़ें हमारे सामने आती हैं। अब इसके आगे भाग संभव नहीं है, तो हम लोग देखते हैं यहाँ पर कि जो 31 है इसे हम भाजक कहते हैं, ये हमारा भागफल है, ये शेषफल है और सात हजार चार सौ चौरासी ये भाज्य है। अब इस प्रकार भाग के प्रश्नों में बीजांक से हल की जाँच करने के लिए जो आ, जिस समीकरण का उपयोग किया जाना है वो है भाज्य का बीजांक बराबर भागफल का बीजांक गुणा भाजक का बीजांक धन भागफल शेषफल का बीजांक, शेषफल का बीजांक। भाज्य सात हज़ार चार सौ इक्यासी है, इसका बीजांक दो है। भागफल दो सौ इकतालीस है, इसका बीजांक सात है। भाजक इकतीस है, इसका बीजांक चार है और शेषफल दस है, इसका बीजांक एक है। यहाँ पर इस मान को अगर रखा जाए तो भाज्य का बीजांक दो बराबर भागफल का बीजांक, भागफल का बीजांक सात गुणा चार भाजक का बीजांक प्लस शेषफल का बीजांक एक। अब यहाँ देखते हैं हम लोग कि ये हमको मिल रहा है उनतीस, इसका जो बीजांक है दो धन नौ, ये मिला ग्यारह और यहाँ से मिला एक धन एक बराबर दो। तो जो भाज्य का बीजांक है वो इस भागफल का बीजांक गुणा भाजक का बीजांक प्लस शेषफल के बीजांक के बराबर मिल रहा है। तो इस प्रकार ये जो हमने प्रक्रिया अपनाई है हल करने की, वो सही है। यही उदाहरण छह का हल है।